इन वे को और आगी बेक टो वैचेनल आज मैं आप लोगों को पीपनी मन पर्संद चीज बनाना से काहूंगी वह मैजु तो मैं नौर्मल मैगी तो हमेशा फाटी रहती हूं आप लोगों ने देखा है लेकर आज मैं है वेज बेयर मैगी की रेचिप्डी दिखा हूंगी तो मैंने क्या किया है मैंने 3-4 चमच तेल लिया है उसको फ्राइं पर में डाल दिया और एक छोटे साइस का प्यास लेकर ने काइड दिया है अम इसको थोरा सब बच फ्राइ करूंगी कि एस सॉफ्ट हो जाए मुझे इसको गोल्डन ब्राउनी करना बस थोरा सब आप देख कि सकथे हो यह षॉप ऌचुका है अभी तक इसका ठाल चेंज नीं और कि वह में स्हई थी नी है तो जैसे फोफ लूचका हूँक आप मैं समैं और शॉपर क्वाडा लच धार सब्सक्राइब दक है भिणाएब बीर को अजहाँ पाइब हमें चाहिए दिचेट मेद को करें उत्राइब यह झाल कोई जरती है कि अधियों सब्सक्राइब चुले ही बना जाएब उस ने लिए ग्रेंद है बनाएब दूर बना शोली है इतना कापी है इसको हम थोड़ा से मिला लेंगे और मतर जो है उसको पकने में ताइम लगता है जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया तो हम क्या करेंगे इसमें थोड़ा का पानी भी आइड कर देंगे मैं जो है आदा कब पानी आड़ कर दी हूँ आदा कब पानी बहुत है क्योंकि इतना ज्यादा भी मटर इसमें नहीं डाला है और हमारा मटर जो है अच्छे से पक जाए और टमाटर भी गल जाएगा फ्लेम जो है मैंने लो पे रखी भी है मीडियम टु लो और इसको अब हम डख देंगे पांच मिनट के लिए तो पांच से दस मिट हो चुके हैं अब मैं इसको हटा रही हूँ आप देख सकते हो अभी भी इसमें थोड़ा बहुत पानी है हम लोग फ्लेम जो है अब मीडियम टु हाई कर देंगे हाई टु मिडियम या मिडियम टु हाई जो हाई यह देखें हमारी हमारा जो मतर है वो भी 90% पक चुका है अब इसमें मसाले डालेंगे मैंने एक टी स्पून चाट मसालर इसमें डाला है मारति ने जहाँ है thenका बहुत जाए किसी हो जाएगा इसलिफ इतना ही डाल रही हूं और मटर मैंने बताया कि जैसे 90 परसंट पक गया है तो 10 परसंट यह और पकेगा और वह कैसे पकेगा वह आप लोग आगे वीडियो में जरूर देखें तो मैं इसको भी अच्छे से मसालों को और सब्जियों को मिक्स कर दी चटपड़ा मैगी यूज की है मैंने और अब मैं इसके अंदर मैगी मसालों इसमें दो गिलास पानी दालूंगी तैकि अच्छे से मटर भी पक जाये और हमारी मैगी भी बख जायेगा अब हम इसमें मैगी मसाला अइट करेंगे दो ग्लास पानी मैगी और मैगी मसाला तो इसको भी मैं अच्छी तरह से सारी जगा पे पहलानी की कोशिश कर रही हूँ जैसे ही मैगी मसाला एड़ हो गया है अब मैं इसमें शिम्ला मिश डालूंगी बिल्कुल बारीक का टीवी शिम्ला मिश में इस्तिमाल कर रही हूँ पोस्ट में डालूंगी आप चाहें तो उसमें आप अपनी मर्जी की भी सब्जियां डाल सकते हैं लेकिन मुझे यही जो है ज्यादा सही लगता है और बैलेंस लगता है इसलिए मैं सर्फ यही सब्जियां यूज कर रही हूँ तो इसको मैं थोड़ा सा सेंटर में लाके फ्लेम को फुल कर रही हूँ और इसकी बार हम इसको पकने देंगे 5 मिनित के लिए तकरीव हैं लेकिन उससे पहले हम इसके अंदर नमक एड़ करेंगे क्योंकि पहले मैं नमक नहीं डाला था वेक सा डाली हो एक टी स्पूल नमक अब हम इसको 5-10 मिन, 5 मिन के लिए पकने देंगे, 5 मिन में मैगी बिल्कुल तयार हो जाएगी और फ्लेम जो है बिल्कुल फुल पे रखनी है इस पॉइंट पर तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि हमारी मैगी 5 मिन बाद तयार हो गई है बिल्कुल हलका सा पानी रहे गया, अब मैं इसको चमच से इसे हिला रही हूँ तो इसका पानी भी खतम हो जाएगा अब जैसे इसका सारा पानी खतम हो जाएगा फिर मैं इसको फ्लेट में निकाल के डिशाओट करूंगे और हमारी मैगी बिल्कुल तयार है और जो मटर भी थे वो भी बिल्कुल पक चुके हैं अच्छे से और बाकी सब्जियां तो वैसे ही पक गई थी तो ये बिल्कुल तयार हो चुका है अब इसका सारा पानी भी खतम हो गया तो मैं इसको जल्दी से प्लेट में निकाल के आप लोगो को दिखा दी हूँ रेखे हैं हमारी वेज मैगी जो है बिल्कुल तयार हो चुकी है और बहुत मज़े की लग रही है आप लोग जरूरे इसको ट्राइ करें और प्लीज गिवर थम्स अप और सब्सक्राइब तो मैं चानल और मुझे प्लीज कमेंट करके बताएं कि मैं आप लोग लिए और कौन-कौन सी रेचिपीज बनावागा